दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev में। तो दोस्तों स्कूल खोलने के लिए नया मॉडल तैयार किया जा रहा है, वो भी HRD मंत्रालय यानी कि मानव संसाधन और विकास मंत्रालय जो है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट जो मंत्रालय, उसकी तरफ से नए ज़माने की स्कूलिंग 220 में 100 दिन घर से ऑनलाइन पढ़ाई होगी। तो अभी जो स्कूल लगते थे वो एक साल में 220 दिन लगते थे और अब उसमें से 100 से 110 दिन ही लगेंगे। तो आधे दिन कैसे क्या, तो देखो पूरा इस समाचार का रुख करते हैं दोस्तों। कोरोना महामारी के चलते आम लोगों की जीवन शैली में बड़े बदलाव सुनिश्चित हैं। ऐसा ही बड़ा बदलाव देश की स्कूली शिक्षा में लाने की तैयारी है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय स्कूलों के मौजूदा 220 शिक्षण दिवस यहाँ स्कूलों में 1320 शिक्षण घंटे के मॉडल को स्कूल और घर में मिली जुली पढ़ाई में बदलने की तैयारी में। दोस्तों ये जो हैं वो अलग अलग होते हैं, पहली से पाँचवीं तक अलग होते हैं और फिर सिक्स टू ट्वेल्थ जो है ये शिक्षण घंटे जो हैं वो अलग अलग होते हैं। वो जैसा जो ग्रेड है टीचर का उस हिसाब से उसको डिसाइड किया जाता है। नए प्रस्तावित मॉडल के तहत स्कूलों में पढ़ने के समय को 100 दिवस या 600 घंटे, क्योंकि 6 घंटे पर डे होते हैं, तक कम करके इस समय को जो है घरों पर सक्रिय पढ़ाई में बदल दिया जाएगा। वहीं स्कूलों में इतने ही समय यानी कि 100 दिन या 600 घंटे पढ़ाई होगी। बचे हुए 120 घंटे या 20 दिन जो है वो हर महीने में 2 दिन टोटल विद्यार्थियों को भावनात्मक स्वास्थ्य के लिए जो है घरों में डॉक्टरों, काउंसलर्स आदि के लिए समय दिया जा सकते जा सकता है। और इसके अलावा दोस्तों 30 से 50% स्कूली बच्चे जो है स्कूलों में ही जो है बच्चे होंगे। इसका तात्पर्य ये है कि अगर स्कूल में 100 बच्चे आते हैं तो 30 से 50 से ज़्यादा, 30 से कम कम नहीं होने चाहिए और 50 से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो 30 टू 50% जो है बच्चे होंगे, पूरे पूरे नहीं बुलाए जा सकते, क्योंकि एज I said before, तो मैंने पहले भी बताया है कि ज़्यादा बुलाने से क्या है, अगर भगवान ना करे किसी को अगर संक्रमण है तो वो बहुत ज़्यादा बच्चों में फैल जाएगा, क्योंकि फिर से उससे सोशल डिस्टेंसिंग जो है मेंटेन नहीं हो पाएगी, क्योंकि बच्चे ज़्यादा होंगे, भीड़ ज़्यादा होगी तो दूर दूर रहना थोड़ा मुश्किल होता चला जाएगा। एक बार में 30 से 50 फीसदी से ज़्यादा बच्चे स्कूलों में मौजूद नहीं रहे। इसके लिए ग्रेडेड फॉर्मेट या दोहरी शिफ्ट को कहा जाएगा, बढ़ाया जाएगा। कक्षा 1 से 5 तक को जो है सप्ताह में केवल 3 दिन और कक्षा 6 से 8 तक बच्चों को सप्ताह में 2 से 4 दिन और कक्षा 9 से 12 तक छात्रों को 4 से 5 दिन कक्षाएं लगेंगी। तो जो 6 से 8 हैं बच्चे उनके मीडियम है 2 से 4 यानी कि लगभग 3 दिन और 4 से 4 लगभग दिन जो है जो है 9वीं से 12वीं तक के, और जो सबसे छोटे जो हैं वो कक्षा 1 से 5 तक उनके तो 3 दिन लगेगी, 3 दिन अवकाश रहेगा, तो घर बैठ के उनको पढ़ना होगा। 45 मिनट की जगह अब 30 मिनट, क्योंकि 45 मिनट की 40 मिनट की लगभग क्लासेस होती हैं आमतौर पे। तो साप्ताहिक टाइम टेबल सिस्टम जिसमें पीरियड का समय 45 मिनट में से घटाकर 30 मिनट करने की सलाह भी दी जाएगी। तो बच्चे जो है एक्टिव होकर पढ़ पाएँ। और कुछ विषयों की एकीकृत पढ़ाई के लिए एक घंटे के विशेष पीरियड की योजना भी प्रस्तावित की जा सकती है। तो कुछ जो थोड़े से हार्ड टाइप ऑफ सब्जेक्ट है, जैसे इंग्लिश हो गया, अपना मैथ्स हो गया, तो इनको थोड़ा सा एक्स्ट्रा समय देने के लिए क्या करेंगे कि वो 45 की जगह जो है अपने एक घंटे तक चले जाएंगे उन हार्ड सब्जेक्ट के लिए। और कुछ सब्जेक्ट जो थोड़े लिटिल बिट ईजियर साइड में है तो उनके लिए जो है 45 से 30 मिनट ही लेंगे ताकि वो फटाफट से उनको आगे बढ़ाया जा सके। फिर है दोस्तों अवकाश की बात, तो लचीले नियम, घर से पढ़ने की छूट दी जाएगी। उपस्थिति की अनिवार्यता और बीमारी के लिए छुट्टी के प्रावधानों को काफ़ी लचीला बनाया जाएगा। इनमें माता पिता की सहमति से इच्छुक विद्यार्थियों को उचित नियमों के साथ घर से पढ़ने की छूट देने का भी प्रस्ताव शामिल है। तो वो घर से अगर पढ़ना चाहते हैं और थोड़े बीमार वगैरह हैं तो जल्दी उनको अवकाश मिल पाए और घर से पढ़ने को उनको सुविधा अवेलेबल हो पाए, तो इस सब के लिए भी नियमों को थोड़ा सा सरल किया जाएगा। स्कूल कक्षा, स्कूल बस, ऑटो, लैब, खेल के मैदान और अन्य सभी तरह की गतिविधियों के दौरान उचित सोशल डिस्टेंसिंग के जरिए एसओपी यानी कि मानक संचालन प्रक्रिया जारी किए जाएंगे। तो दूर दूर रहना, एक बस में अगर 50 बच्चे बैठते हैं तो उसमें से 20-30 ही बैठाना, कम बैठाना, और जो है भीड़ नहीं करना, प्रार्थना सभा थोड़े दिन नहीं करना, और दूर दूर रहना, मास्क पहन के आना, सैनिटाइजर से हाथ बार बार धोना, तो ये सारी चीज़ें जो हैं उसमें जो है देखी जाएंगी, तभी ऐसे स्कूलें खुल पाएंगी। नहीं तो ये तो पता नहीं कोरोना कब मिटे और कब हम स्कूलें खोलें। अगली जो बातें हैं कुछ वो दोस्तों ये कि मूल्यांकन, जिसमें क्विज और प्रोजेक्ट ज़्यादा होंगे। सूत्रों के अनुसार मानव संसाधन विकास मंत्रालय पेन और पेपर पर आधारित मूल्यांकन व्यवस्था को हतोत्साहित करने की योजना पर काम कर रहा है। इसके बजाय कक्षाओं में भूमिका अदा करना, विषय और प्रेजेंटेशन और घरों पर प्रोजेक्ट वर्क आदि शामिल है। तो उसका ये फ़ायदा होगा कि बच्चा अपनी क्रिएटिविटी दिखा पाएगा। जो सामान्य लिखने बोलने उसमें वो अब क्रिएटिविटी नहीं रह गई है, तो बच्चा क्रिएटिव हो पाएगा, एक अलग तरह के जो है कार्य करने की उसमें क्षमता विकसित हो पाएगी इन प्रोजेक्ट से। मिड डे मील दोस्तों, सरकारी स्कूलों में मिड डे मील यानी कि दोपहर को जो भोजन मिलता है, सातों दिन अलग अलग होता है, वो उसके लिए भी गाइडलाइन बनाई जाएगी। इनमें सब्जियों को नमक हल्दी के घोल से धोया जाएगा और खाना बनाने वाले और सहायकों को रोज़ाना थर्मल स्कैनिंग की जाएगी और बर्तनों को सैनिटाइजेशन की जो है प्रक्रियाएं होंगी। दोस्तों यहाँ पर मुझे थोड़ी शक की नज़र में जो है मुझे लग रही है, क्योंकि देखो दोस्तों जो भी गांव देहात में लगे हुए हैं ऐसे जो इसमें कर्मचारी, वो बहुत ही निरे मूर्ख जैसे होते हैं। आप बुरा मत मानिएगा इस बात का, बट मैंने खुद स्कूलों में देखा है और वो कहीं भी वो तो ये सब ये चीज़ें तो छोड़ हो गया, सैनिटाइजेशन ये सब तो बहुत दूर की बातें हैं, साबुन से हाथ तक नहीं धोते हैं वो लोग, समझ रहे हो आप बात को। तो ये तो बहुत ज़्यादा मुझे सबसे ज़्यादा डेंजरस चीज़ लग रही वो यही लग रही स्कूल में। और नमक हल्दी के घोल से वो लोग धोएंगे, मर जाएंगे, धोएंगे नहीं वो, ठीक है। तो इसका बिल्कुल मैं तो समझता हूँ, मैं तो विरोध करता हूँ पूरा मिड डे मील का। तो मिड डे मील पूरा बंद कर दीजिए। देखो अब कई लोग कहेंगे कि बच्चे गरीब हैं ये वो, तो भाई साहब बच्चे गरीब हैं तो इतने दिन जब तक लॉकडाउन रह गया, हर बार जो है दो महीने गर्मियों छुट्टियां हो जाती है, एक डेढ़ महीने, तब तब क्या बच्चे भूखे रहते हैं? मुझे बताइए, तब बच्चे भूखे रहते हैं या फिर स्कूल वाले उनको घर पे भोजन पहुंचाने जाते हैं, तब क्या खाते हैं बच्चे? वैसे ही इस एक साल तक, दो महीने तक, चार महीने, छः महीने तक वो अगर घर का खाना खा लेंगे, घर जाकर खा लेंगे या फिर घर से टिफ़िन ला के खा लेंगे, तो क्या बिगड़ जाएगा उनका? बीमारी से बचना बड़ी बात है या फिर घर का कोई खाना खा के दो पैसे घर वालों को लगे वो बड़ी बात है। तो आजकल तो खाना तो हर किसी को मिल ही सकता है, कितना ही मजदूर हो, कितना ही कुछ मजदूरी हो, मजबूर हो, कुछ हो, घर का खाना कोई भी आज खा सकता है। भूखा सोने वाली बात इतने लोगों पे लागू नहीं होती है, एटलीस्ट जो गांव देहात में रहते हैं और सरकारी स्कूल में जिनके बच्चे पढ़ते हैं, मैं नहीं समझता उनको ऐसी कोई मजबूरी है। और सपोज़ अगर है भी तो इतने दिन क्या वो बच्चा भूखे रह रहा था, दो महीने एक महीने, ये कब से है? इक्कीस मार्च से I think lockdown है, तो अभी तक तो दो महीने हो गए हैं, आगे और भी हो जाएंगे, तीन महीने तक, सौ दिन तक वो बच्चा भूखा रह रहा था। ये मेन बात है सोचने लायक। तो सभी स्कूलों से ऐसे व्यक्ति बच्चों पर ध्यान केंद्रित करने को कहा जा सकता है जिनके पास ऑनलाइन सुविधा और सीखने के साधन उपलब्ध नहीं है। तो जो पीछे हैं बच्चे उनको थोड़ा आगे लाने के मौके दिए जाएंगे। और पलायन करने वाले इलाकों में मौजूद स्कूलों से फ़ौरन ही ऐसे बच्चों को नाम न काटने को कहा जाएगा जो अपने गृह राज्य या गृह जनपद में पलायन कर गए हैं। तो कई ऐसे मेहनत मजदूरों के बच्चे जो है अगर अपने अपने गांव लौट गए हैं तो उनको वापस आने तक उनका कभी भी नाम नहीं काटा जाएगा, क्योंकि देखो मजबूरी में गए हैं, तो ये तो बहुत सही कदम है। और स्कूलों में और क्या क्या इंतजाम होंगे? आउटडोर क्लास जहाँ संभव हो अस्थायी आउटडोर क्लास बनाई जाए, जहाँ दूर दूर बैठ पाएँ, भले बाहर खुले में बैठ जाइए लेकिन आप दूर दूर बैठिए। दूसरी बात, छः फुट की दूरी हो क्लासरूम में, स्टाफ रूम, रिसेप्शन आदि में छः फुट की दूरी हो तो टीचर भी दूर रहें। प्रदेश और निका माफ़ कीजिएगा, प्रवेश और निकासी, प्रवेश और निकासी के लिए अलग अलग जो है लेन होनी चाहिए, तो वहाँ ताकि भीड़ ना हो और आमने सामने नहीं आए बच्चे, एक साइड रहेंगे तो मुंह आमने सामने नहीं होगा, तो जाहिर सी बात है संक्रमण फैलने का चांस बहुत कम होगा। स्कूल परिवहन, स्कूल बस आदि को रोज़ बार दो बार सैनिटाइजेशन किया जाए और एक सीट पर एक बच्चा ही बैठेगा, ज़्यादा नहीं बैठेंगे। हालांकि ये प्राइवेट स्कूल के लिए मैं तो कह रहा हूँ बड़ा मुश्किल है, क्योंकि वो तो अपना पैसा देखेंगे, वो दो बार अपना पेट्रोल डीजल जला कर थोड़ी लेके आएंगे बच्चों को, तो वो ये मानने मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। दूसरी बात है टाइम टेबल, तो कक्षा एक से आठ के लिए जो है एन सी ई आर टी जो है अलग से टाइम टेबल बनाएगा। और स्कूल बैग की बात करें तो कक्षा पाँच के बच्चों को आदर्श रूप से कोई स्कूल बैग लेके नहीं जाना होगा, तो ये भी अच्छी बात ही है। खैर वैसे अमेरिका वगैरह में देखा जाए तो बच्चे अपना जो भी है लैपटॉप तो खैर बड़ी क्लास वाले, छोटी क्लास वाले अपना एक टैबलेट लेके जाते हैं पढ़ाई के लिए, हालांकि वो इंडिया के लिए बहुत आगे की बात हो जाएगी। लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि ये सारी बातों पे विचार किया जा रहा है और जल्द ही स्कूल्स खोले जा सकते हैं, तो ये बहुत बढ़िया बात है। और बस यही एक छोटी सी न्यूज़ मैं लेकर आया था आपके लिए। विस्तार पूर्वक समझाने के लिए मुझे ऑलमोस्ट दस मिनट लग गए, लेकिन आपने अपना महत्वपूर्ण समय दिया और इस वीडियो को पूरा देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।